सभी को नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel history with Narendra में। आज हरियाणा में बारहवीं कक्षा का इतिहास का सेट का एग्ज़ाम हुआ, तो उसमें कुल तेरह क्वेश्चन पूछे गए थे। प्रश्न संख्या एक से नौ तक प्रत्येक प्रश्न का अंक एक अंक का था। प्रश्न संख्या दस से बारह तक प्रत्येक प्रश्न दो अंक का और प्रश्न संख्या तेरह पाँच अंक का था। तो आइए फर्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, अकबर नामा के लेखक कौन थे? तो अबुल फजल अकबर नामा के लेखक थे। अबुल फजल अकबर के दरबारी कवि थे और इनका जन्म पंद्रह सौ पंद्रह सौ चौरासी I think मैं भूल रहा हूँ, आगरा में हुआ था। ये याद रखो, सन आप चाहे याद मत करो, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। और आगरा में हुआ था। इनके पिताजी का नाम शेख मुबारक था और इनके भाई भी अकबर के दरबार में थे जिनका नाम था फैजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, अकबर नामा की रचना किस भाषा में की गई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा फारसी भाषा में। और अकबर जो मुगल काल था उसके प्रशासन की भाषा भी फारसी भाषा होती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री, बादशाहनामा का लेखक कौन था? तो बादशाहनामा का लेखक अब्दुल हमीद लाहौरी था। तो बादशाहनामा से हम शाहजहां के काल के बारे में जानकारी वह प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन ख, लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत के गवर्नर जनरल थे। जैसा आप सभी को पता है कि अठारह सौ सत्तावन क्रांति का आरंभ दस मई को मेरठ से होता है और ग्यारह मई को सैनिक दिल्ली पहुंच जाते हैं और वहां पर बहादुर शाह जफर को अपना नेता चुनते हैं। इससे पहले उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर, जो कि कलकत्ता में एक छावनी है, वहाँ पर मंगल पांडे के द्वारा विद्रोह किया जाता है। बाद में उनको फांसी पर लटका दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, रेत किसे कहा जाता था? तो रेत मुगल काल में या मध्य काल में कह सकते हो आप, किसानों को कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, संथाल विद्रोह कब हुआ? तो अठारह सौ सत्तावन क्रांति से एक साल पहले ही जो आज का झारखंड है वहाँ पर संथालों ने अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ छप्पन इसका आंसर आ जाएगा, अठारह सौ छप्पन में संथालों का विद्रोह हुआ था। इस विद्रोह के बाद दामिनियों को गठन, दामिन ए कोह का गठन किया गया था, जो कि संथालों के लिए एक रिजर्व भूमि होती थी। इस विद्रोह के जो नेता थे वो सिद्धू और कानू थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तो चर्बी वाले जो कारतूस है वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तत्कालिक कारण था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय इंग्लैंड में शासन था। तो उस समय विक्टोरिया का शासन था और जब अठारह सौ सत्तावन क्रांति खत्म होती है तो उसके बाद विक्टोरिया की घोषणा होती है, जिसके तहत भारत में कंपनी का जो शासन है वो उसका अंत कर दिया जाता है और भारत में सीधे ब्रिटिश संसद है वो, या जब ब्रिटिश सरकार थी उसका उसका शासन भारत में लागू होता है। और बहुत सारे इसमें चेंजेज होते हैं, नियम बनाए गए थे जो कि आपकी बुक में दिए गए हैं, उसको अगर क्वेश्चन आता तो मैं डिटेल कराता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का आरंभ बैरकपुर छावनी से हुआ, सत्य है गलत है? तो यहाँ पर एक कथन है जो असत्य माना जाए, क्योंकि दस मई को, दस मई अठारह सौ सत्तावन को जो विद्रोह की शुरुआत होती है वो मेरठ से मानी जाती है। आप कह सकते हैं कि इसकी जो तत्कालिक कारण था वो कहाँ, ये क्या था वो, तब इसमें बैरकपुर छावनी का वर्णन किया जा सकता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, अंग्रेजों ने विद्रोह को कुचलने के लिए क्या कदम उठाए? तो अंग्रेजों ने विद्रोह को कुचलने के लिए, तो दमन करने के लिए, कुचलने के लिए एक ही बात है यहाँ पर। तो उन्होंने जहाँ पर विद्रोह हुआ वहाँ पर अपनी सैनिक टुकड़ियाँ भेजी। और दूसरा यहाँ पर आप लिख सकते हो कि उन्होंने जो देसी रियासतें थी बहुत सारी भारत में, जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था, तो अगर भारतीय रियासतें अंग्रेजों के साथ नहीं होती, कैनिंग ने भी कहा था कि अगर देसी रियासतें हमारा साथ नहीं देती तो हम बोरिया बिस्तरा बांध करके भारत से चले जाते। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इलेवन, अवध का विद्रोह इतना व्यापक क्यों था? क्योंकि अवध, क्योंकि लोग वहाँ के जो नवाब थे, आखिरी जो नवाब थे वादी वाजिद अली शाह, उसकी काफ़ी रिस्पेक्ट करते थे और वे कवि लेखक भी थे। और ज़्यादातर जो सैनिक थे उस समय ब्रिटिश आर्मी में वो अवध से ही आते थे, ठीक है। और जो उस समय के वहाँ के ज़मींदार थे उनकी ज़मींदारियाँ छिन गई थी, क्योंकि उन अगर जो दरबार में मंत्री थे उनके जो पद हैं वो छिन गए थे। और सैनिक जो अठारह सौ सत्तावन बैरकपुर में जो विद्रोह था तो वहाँ पर भी ज़्यादातर जो सैनिक थे अवध के थे, ठीक है। तो ये बहुत सारे कारण रीजन यहाँ पर बताए जा सकते हैं जिस जिसके कारण अवध का विद्रोह ज़्यादा व्यापक हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कोई दो प्रभाव बताइए। तो एक तो था कि लैप्स, जो लैप्स की नीति थी जिसके तहत अगर राजा कोई उत्तराधिकारी नहीं होता था तो उसके राज्य को अंग्रेज राज्य में मिला लिया जाता था। और दूसरा क्या हुआ कि क्योंकि इसमें सैनिकों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया था तो भारतीय सैनिकों की जो संख्या थी वो कम कर दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर इलेवन, सॉरी थर्टीन, अठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह था उसके क्या कारण थे? तो उसके बहुत सारे कारण थे यहाँ पर, राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक। तो राजनीतिक में क्या था, एक तो अंग्रेजों की साम्राज्यवादी नीति थी जिसमें लैप्स की नीति आप बता सकते हो, ठीक है। दूसरा था मुगल बादशाह का जो अपमान है वो कर दिया गया था, ठीक है। अठारह जो अठारह सौ सैंतीस में बहादुर शाह जफर को जो है वो बादशाह बनते हैं, उसके बाद उनको क्या है लाल किला खाली करने के लिए कह दिया गया था और घोषणा कर दी थी कि वो आखिरी मुगल बादशाह होंगे। और नाना साहब, जैसे कि नाना साहब की पेंशन बंद कर दी गई थी, झांसी का विलय कर दिया गया था और अवध का विलय कर दिया गया था। तो ये राजनीतिक कारण आप यहाँ पर बता, बता सकते हो। और सामाजिक और धार्मिक कारण थे सती प्रथा जैसे या विधवा पुनर्विवाह, ठीक है। और रेल तार की जो है उस समय शुरुआत की गई थी डलहौजी के टाइम में, और भारतीयों से काफ़ी दुर्व्यवहार है वो किया जाता था। इसमें आर्थिक कारण है, देश का आर्थिक शोषण हो रहा था, भू भूपतियों जो भू जमींदारियाँ थी वो खत्म होती जा रही थी, बेगारी की संख्या बढ़ रही थी, ठीक है। नौकरियों में असमानता थी, सैनिक कारण आप सकते हो, सैनिकों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं होता था, उनको कम वेतन दिया जा दिया जाता था, है ना। और जो भर्ती के नियम हैं वो बदल दिए गए थे, अवध का विलय कर दिया गया था, मैंने पहले बताया था। और ज़्यादातर जो सैनिक थे अवध से ही थे, इसलिए जो सैनिक थे वो नाराज़ थे अंग्रेजों से। और तो ये काफ़ी जो कारण है मैंने बता दिए। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अच्छी अच्छी वीडियो मैं डालता रहता हूँ आपके सिलेबस से रिलेटेड। धन्यवाद बेटा।